Welcome to Shreeji food. मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम बनाएंगे हलवाई जैसे खस्ता समोसे। जनरली हलवाई वाले के वहाँ जो समोसे मिलते हैं वो मैदे के इस्तेमाल से बनाए जाते हैं, लेकिन आज मैं आपको गेहूं के आटे का इस्तेमाल करके एकदम खस्ता समोसे किस तरह से बनाने हैं वो सिखाने वाली हूँ। गेहूं के आटे से भी आप इस तरह के एकदम क्रिस्पी और खस्ता समोसे बनाकर तैयार कर सकते हो। इसे परफेक्ट बनाने के लिए आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है जो मैं रेसिपी के दौरान आपको बताती जाऊंगी, ताकि आपके समोसे भी एकदम परफेक्ट बने। आपको अगर ये रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को लाइक और शेयर करके मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। तो चलिए समोसा बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आटा लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन कप गेहूं का चपाती वाला जो आटा होता है वो लिया है। इसमें स्वाद अनुसार नमक डालें। मैंने यहाँ पे एक चम्मच जितना नमक डाला है। इसी के साथ एक चम्मच अजवाइन। इसमें मोयन के लिए जो हम तेल इस्तेमाल करेंगे उसे गरम कर लेना है। तो चार से पाँच चम्मच जितना तेल मैंने डाला है। फिर मिक्स करके ज़रूरत लगे तो और डालेंगे। ये तेल गरम है तो पहले आप इस तरह से चम्मच से इसे मिक्स करें और फिर लगे कि आप हाथ से इसे मिक्स कर सकते हो तभी आप इसे हाथ से मिक्स करें। इसे मिक्स कर लो। फिर इस तरह से चेक करना है, ये इस तरह से बाइंड होना चाहिए। अगर मोयन कम लगता है तो थोड़ा सा आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसमें मोयन की क्वांटिटी इस तरह की ज़्यादा रखनी है। अब जो पानी हम इस्तेमाल करते हैं आटा लगाने के लिए उसे भी हमें गर्म कर लेना है। तो आटा लगाने में ये दो टिप्स का आप खास ध्यान रखें कि मोयन में आप तेल गरम करके और ज़्यादा क्वांटिटी में डालें और आटे के लिए जो पानी इस्तेमाल करो उसे गर्म करके आप लो और एकदम टाइट आटा लगाना है आपको। पराठे का जो आटा हम लगाते हैं उससे भी थोड़ा सख्त आटा हम लगाएंगे। अगर आटा सॉफ्ट होगा तो जो उसका आउटर लेयर है वो इतना खस्ता नहीं बनेगा। तो इन टिप्स का खास ध्यान रखें आटा लगाते समय। मैंने इस तरह का आटा लगा के तैयार किया है। अभी भी हमें इसे और मसलना है, तो आप चाहो तो इसी बर्तन में इसे मसल सकते हो। मैं थोड़ा सा तेल किचन प्लेटफॉर्म पे लगा के इसे मसल के तैयार कर लूँगी। अभी आप देख सकते हो इसका टेक्सचर कैसा है। जैसे जैसे मैं इसे मसलती जाऊँगी ये एकदम स्मूथ हो जाएगा। तो पाँच से सात मिनट तक इसे मसलना है या फिर जब तक ये इस तरह का स्मूथ हो जाए। इसे एक बर्तन में ले लेना है। तो आप देख सकते हैं दोनों आटे में कितना फ़र्क है। पहले ये ऐसा था, हमने मसल के इस तरह का एकदम चिकना इसे कर लिया है। अब इसे ढककर हम थोड़ी देर रहने देंगे। अब मैंने एक चम्मच तेल गरम करने के लिए रखा है, उसमें हम थोड़ी राई डालेंगे। इसमें कटी हुई हरी मिर्च डालकर गैस बंद करके इसे नीचे उतार ले। अब आधा चम्मच हल्दी, थोड़े मीठे नीम के पत्ते डालेंगे चॉप करके। इसी के साथ पुदीने के पत्ते डालें और थोड़ी सी हम हींग डालेंगे।
इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें तो ये तड़का तैयार है। स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक किलो आलू को बॉईल करके छील के मैश करके रखा है। अगर आप जैन हैं या आलू नहीं खाते तो आलू के बदले कच्चा केला बॉईल करके ले सकते हैं। सौ ग्राम सूखे जो हरे मटर आते हैं उसे भी मैंने बॉईल करके रखा था। स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर, एक चम्मच या स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच चाट मसाला और थोड़ा सा आमचूर पाउडर डालेंगे। आधा चम्मच पीसी हुई चीनी डालें, ऑप्शनल है, चाहो तो स्किप कर सकते हो। और थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो थोड़ा नींबू का रस भी डाल सकते हो। जो आलू हम इस्तेमाल करते हैं उससे जो स्टफिंग बनाते हैं वो इस तरह का एकदम ड्राई होना चाहिए। तो आलू को दो तीन घंटे पहले आप उबाल के तैयार कर ले। जो आटा हमने लगाया था उसे भी चेक कर लेते हैं। तो ये अच्छी तरह से सेट हो गया है। इसमें से थोड़ा आटा लेकर इसे मसल के फिर इसमें से लोया बनाएंगे। बाकी का आटा ढककर रखें ताकि वो सूख ना जाए। जो लोया हमने बनाया है उसमें से हम एक रोटी बेल के तैयार करेंगे ओवल शेप की, और वो इवन होनी चाहिए, कहीं पे मोटी या कहीं पे पतली ऐसी ना हो, उसका खास ध्यान रखें। तो इस तरह की मीडियम थिक इसे बेली है मैंने। अब सेंटर में से हम इसे कट करेंगे तो इस तरह से दो हिस्से हो जाएंगे। एक हिस्सा मैंने लिया है, हाथ पे इस तरह से इसे फोल्ड करें, किनारों पे पानी लगाकर इस तरह से इसे अच्छी तरह से सील करें। कॉर्न शेप बन जाएगा इस तरह से। फिर जो स्टफिंग हमने बनाया है वो दो चम्मच जितना या फिर जो भी साइज़ का आप समोसा बना रहे हो उस हिसाब से स्टफिंग इसमें रखकर थोड़ा सा प्रेस करें। अब पीछे की साइड इसकी ये जो होती है वहाँ पे आपको इस तरह की छोटी चिमटी लेनी है और किनारों पे पानी लगा देना है। पानी लगाना बहुत ज़रूरी है ताकि समोसा अच्छी तरह से सील हो जाए और जब हम इसे फ्राई करें तो ये तेल में खुले ना। तो इसे मैंने अच्छी तरह से पैक कर लिया है। तो आप देख सकते हैं परफेक्ट समोसा का शेप ये आ गया है। मैं एक और भी आपको पैक करके बताती हूँ ताकि इसका परफेक्ट जजमेंट आपको आ जाए। इसी के साथ मैंने और भी स्ट्रीट फूड रेसिपी और मैदे में से जो समोसे हम बनाते हैं उसकी रेसिपी भी आपके साथ शेयर की है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसकी लिंक भी दे दूँगी, तो अगर आपको वो बनाने हैं तो वो भी बना सकते हैं। इस तरह से हम समोसा बनाते जाएंगे। अभी जो मेज़रमेंट लिया उससे इस साइज़ के पच्चीस से सत्ताईस समोसे बनकर तैयार होते हैं। अब इसे फ्राई करते हैं। तो मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया था। तेल को हमें हल्का गरम करना है, तो आप थोड़ा आटा डालोगे तो वो धीरे धीरे से ऊपर आए, वैसा टेम्परेचर हमें चाहिए। तो समोसा इसमें डालेंगे।
बाय चांस जो तेल आपने गर्म करने के लिए रखा है वो ज़्यादा गर्म हो गया है तो समोसा उसमें डालकर आप थोड़ी देर के लिए गैस बंद कर दें और जैसे ही ऑयल का टेम्परेचर डाउन हो जाए उसके बाद आप गैस चालू करें। अब इसे हमें धीमी आंच पर एकदम क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन कलर का होने तक फ्राई करना है। इसे फ्राई करने में आप बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, क्योंकि इसे अच्छी तरह से और प्रॉपर गैस की फ्लेम पर फ्राई करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर हाई फ्लेम पे फ्राई करोगे तो आपको कलर तो मिल जाएगा, लेकिन जो क्रिस्पीनेस चाहिए वो नहीं मिलेगी। थोड़ी थोड़ी देर में इसे पलटाना है। आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसका कलर चेंज होने लगा है। इतना समोसा फ्राई होने में 12 से 15 मिनट जितना समय लगा है। तो इस तरह का इसका गोल्डन ब्राउन कलर आए और ये एकदम खस्ता हो जाए तब हम इसे बाहर निकालेंगे। और ये समोसा एकदम ड्राई है, इसमें बिल्कुल भी तेल नहीं रहता। तो इसे मैं बाहर निकाल लूँगी और इसी तरह से बाकी के समोसे बनाएंगे। ये कैसा बना है वो भी दिखाती हूँ। समोसे को आप सर्विंग प्लेट में लेकर उसके साथ तीखी और मीठी चटनी सर्व करेंगे। चटनी की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। समोसे को इस तरह से हाथ से तोड़कर उसके ऊपर हम चटनी डालेंगे। समोसे को आप नॉर्मल जो खजूर इमली की चटनी होती है उसके साथ सर्व करो, उससे अच्छा है कि जो हलवाई वाली जो समोसे की चटनी होती है उसके साथ इसे सर्व करो तो टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसकी रेसिपी आप ज़रूर चेक करें, उससे बहुत ही टेस्टी लगता है समोसा। और अभी मैंने दो तरह की चटनी के साथ इसे सर्व किया है। आप चाहो तो इसके ऊपर दही और बेसन की सेव भी डाल सकते हो। तो इन टिप्स के साथ समोसा बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आपके घर में सभी को ये बहुत ही पसंद आएगा। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।